नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। बात कर रहे थे samajshastra की और samajshastra में अब आगे बढ़ते हैं। बात करेंगे धर्म की उत्पत्ति के सिद्धांतों के संदर्भ में कि धर्म की उत्पत्ति के क्या-क्या सिद्धांत रहे, किस किस तरीके से जो है धर्म का उद्भव हुआ, देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं धर्म की उत्पत्ति के सिद्धांत में, देखते हैं एनिमिज्म जो है क्या है, आत्मावाद जिसे कहा जाता है। एनिमिज्म आत्मावाद, इसके प्रतिपादक हैं टाइलर। कौन से लर हैं? टाइलर हैं, याद रखना टाइलर। समर्थक, इसका समर्थन करते हैं स्पेंसर। कौन से सन? स्पेंसर जो है इसका समर्थन करते हैं और प्रतिपादक कौन है? टाइलर है, ठीक है। अब टाइलर के अनुसार बात करें, टाइलर के अनुसार सभी व्यक्तियों में आत्मा का निवास पाया जाता है। सभी व्यक्तियों में आत्मा का निवास पाया जाता है। आत्मा दो तरह की होती है। कितने तरह की होती है? दो तरह की, मनुष्य की आत्मा एवं विश्व आत्मा। आत्मा दो तरह की होती है, विश्वात्मा, मनुष्य की आत्मा, ठीक है। अब जो है आत्मा विश्व आत्मा द्वारा संचालित होती है। आत्मा विश्व आत्मा द्वारा क्या होती है? संचालित होती है। प्रारंभिक अवस्था में आत्मा से भय के कारण, प्रारंभिक अवस्था में आत्मा से भय के कारण इसकी पूजा प्रारंभ की जाती है, जिससे धर्म की उत्पत्ति होती है। तो देखिएगा धर्म की उत्पत्ति किस तरीके से हुई, इस सिद्धांत का आप समझ सकते हैं। क्या होता है प्रारंभिक अवस्था में, पहली अवस्था में आत्मा से भय, आप देखिएगा भय का, भय से ही धर्म की उत्पत्ति होती है, ठीक है ना। आत्मा से भय, आत्मा से आपको भय लगने लगा, इस कारण आपने इसको पूजना शुरू कर दिया, डेट्स धर्म की उत्पत्ति हो गई। यही तो आज हम जिस धर्म की बात करते हैं ना, उस उन धर्मों की उत्पत्ति भी ऐसे ही होती है। कहीं ना कहीं धर्म के पीछे भय होता है, किसी ना किसी भय जब होता है अपन को, जब देखिए क्या होता है धारण करना, जब हम, जब हम डर लगता है हम तो अपन किसी बड़े के पास क्या है चले जाते हैं। जैसे डर लगता है किसी चीज़ का तो हम भाई के पास, बड़ों के पास चले जाते हैं कि डर नहीं लगे ना, ठीक है। क्या है, डर नहीं लगे। तो ये क्या करते हैं कि आपको आत्मा से जब डर लगता है तो आत्मा से डर लगता है तो आप उसको पूजना शुरू करते हैं, जिससे डर नहीं लगे कि मैं आत्मा का पूजन कर रहा हूँ तो इससे मुझे कोई भय नहीं है, कोई डर नहीं रहेगा, कोई संकट नहीं आएगा। डेट्स उससे क्या है, एक धर्म की उपाधि यार कि एक धर्म की उत्पत्ति होती है। आपने आत्मा की पूजा को क्या कर लिया, धारण कर लिया, धर्म की उत्पत्ति वहीं से है, ठीक है। आगे बात करते हैं जीव सत्तावाद देखते हैं। प्रतिपादक है मैक्स मूलर। कौन सा मूलर है ये? मैक्स मूलर और प्रियूस, ठीक है ना। इस सिद्धांत के अनुसार विश्व की प्रत्येक वस्तु चाहे वो जड़ हो या चेतन हो, ठीक से देखना, इस सिद्धांत के अनुसार विश्व की प्रत्येक वस्तु चाहे वो जड़ हो या चेतन हो, यानी कि अजीव हो चाहे जीव हो, निर्जीव हो चाहे सजीव हो, ठीक है, सभी में अलौकिक शक्ति का निवास पाया जाता है। अलौकिक शक्ति का क्या पाया जाता? निवास पाया जाता। ये जीव सत्तावाद कहलाता है। जीव सत्तावाद का मतलब सब जीव में सत्ता है। किसकी है? किसकी सत्ता? अलौकिक शक्ति की। यही है क्या जीव सत्तावाद कहलाता। अब मानववाद क्या, मानविज्म क्या है? मानववाद इसके प्रतिपादक याद रखना, मानववाद का पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। कार्ड्रिंगटन और मेरेट। मानववाद के जो है कार्ड्रिंगटन और मेरेट जो है इसके जो प्रतिपादक हैं। बात करते हैं मलेशिया की जनजातियां अलौकिक शक्तियों को माना कहती है। जो मलेस मलेनेशिया सॉरी मलेनेशिया की जो है जनजातियां है ना, वो अलौकिक शक्तियों को माना कहते हैं। क्या कहते हैं? माना। गणित वाला माना नहीं है, माना कि एक्स बराबर इतने हैं वो वाला माना नहीं है। मलेनेशिया की जनजातियां अलौकिक शक्ति को माना कहती है और प्रत्येक वस्तु में माना का निवास पाया जाता है। तो धर्म की उत्पत्ति माना के पूजा से हुई है, माना की पूजा से हुई है। तो आपको सभी में यही मिलेगा, जिस किसी शक्ति से डर लगता है उस शक्ति से, उस शक्ति की आप क्या करते हैं, पूजा शुरू कर देते हैं। धर्म की उत्पत्ति वही से होती है। बोंगावाद की बात करते हैं। अगला है बोंगावाद। कौन सा वाद है? बोंगावाद। बोंगावाद प्रतिपादक है मजूमदार। कौन सा दार है? मजूमदार है। बोंगावाद प्रतिपादक कौन है बोंगावाद के? मजूमदार है। ये क्या कहते हैं? झारखंड की हो जनजाति, कौन सी? हो जनजाति अलौकिक शक्ति को बोंगा कहती है। बोंगा कौन सी से कहती है? इसी से आएगा। झारखंड की जनजाति ये हो क्या कहती है? अलौकिक शक्ति जो उसको क्या कहती है? बोंगा कहती है। और यही सिद्धांत बोंगावाद कहलाता है। <clears throat> अगला है प्रकृतिवाद। कौन सा वाद? प्रकृतिवाद। इसके प्रतिपादक है मैक्स मूलर। कौन से मूलर? मैक्स मूलर हैं इसके प्रतिपादक। अब मैक्स मूलर इसके अकॉर्डिंग क्या कहते हैं? मैक्स मूलर प्राकृतिक शक्तियों के प्रति भय मिश्रित श्रद्धा के कारण, भय यानी कि आपके पास डर के साथ आप श्रद्धा रखते हैं। श्रद्धा भी किस किसके साथ है? श्रद्धा कपूर नहीं, ठीक है। श्रद्धा किसके साथ है? यानी आस्था आपकी किसके साथ है? भय के साथ है। आपको डर भी है और आस्था भी है, इस कारण आप उनकी पूजा शुरू कर देते हैं और इसी से क्या होती है? धर्म की उत्पत्ति होती है। एक धर्म की उत्पत्ति हो जाती है। एक पर्टिकुलर एक कोई आपने प्रकृति का किसी के लिए एक, एक जिससे डर लगता है, आपने माना उसकी एक एक पीढ़ी में आपने पूजा शुरू कर दी, आपके देखा देख जो बच्चे होते हैं उन्होंने भी शुरू कर दी, जब बच्चे बड़े हुए तो वो करते आ रहे थे, अब उन, उनके बच्चे भी करते आ रहे। इस तरह से एक धर्म की उत्पत्ति होती है ना।
अब धर्म की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत क्या है ये देखते हैं। धर्म की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत प्रतिपादक हैं दुर्खिम। दुर्खिम को तो आप रट के रखिएगा, दुर्खिम तो आएगा आएगा, दुखी कर देगा ना। दुखिम, दुर्खिम क्या कर देगा? दुखी कर देगा। दुर्खिम, दुर्खिम ने ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति का अध्ययन किया। कौन सी जनजाति है? अरुंटा। कहाँ की है? ऑस्ट्रेलिया की है। ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति का इसने स्टडी किया और धर्म का प्रारंभिक स्वरूप, स्वरूप जो माना इसने टोटमवाद को माना। टोटमवाद को माना। अब टोटम क्या है? टोटम भी वही है, अलौकिक शक्ति होगी। टोटम किसी पेड़ पौधे पशु या पक्षी से जिसे जनजातियां अपनी उत्पत्ति का संबंध जोड़ती है, उनके प्रति श्रद्धा सम्मान का भाव रखती है, साथ ही निषेधों का भी पालन करती है, टोटम कहलाता है। ठीक है ना। अब टोटम का, टोटम एक तरह का क्या प्रतीक है। दुर्खीम के अनुसार बात करें, धर्म उत्पत्ति समाज की देन है। धर्म की उत्पत्ति किसकी देन है? समाज की देन है। और समाज ने सभी वस्तुओं को दो भागों में बांट दिया। धर्म की उत्पत्ति समाज की देन है, समाज ने तो धर्म को उत्पन्न किया। समाज ने एक आदर्श या एक, एक ऐसा फॉर्मूला रखा अलौकिक शक्ति का कि ये शक्ति है, अगर अपन ऐसा नहीं करेंगे तो ये हमें प्रभावित करेगी, हमें डराएगी, हमें कष्ट पहुंचाएगी। तो हम क्या करते हैं, भय के साथ डर रहता है जब मन में, तो हम उसको पूजा शुरू कर देते हैं ताकि उसको खुश रखे उस अलौकिक आत्मा को, जिससे क्या है हमें कोई वो कष्ट नहीं पहुंचाए, हम पर कोई मुसीबत नहीं आए। तो आप उसकी पूजा शुरू कर देते हैं। एक समाज के पर्टिकुलर जब आप पूजा करते जाते हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी जब चलता जाता है, तो ये सिलसिला एक धर्म का रूप ले लेता है। ठीक है, तो कौन देता है ये? समाज ही तो देता है। और समाज में ये वस्तुएं जो है दो प्रकार की या दो भागों में बांटी जा सकती है। सबसे पहले पवित्र, दूसरी साधारण। देखते हैं, वे वस्तुएं जो धार्मिक कार्यों में उपयोगी हो तथा उनका विशेष उपयोगितावादी मूल्य नहीं हो, पवित्र वस्तु कहलाती है। धार्मिक कार्यों में उपयोगी हो। इसके विपरीत जो दैनिक जीवन में उपयोगी हो साधारण वस्तु कहलाती है। इस प्रकार धर्म के संबंध में पवित्र और साधारण की अवधारणा दुर्खिम ने दी। और दुर्खिम के अनुसार समाज स्वयं देवता है। समाज क्या है? स्वयं देवता है। ये कौन कहता है? दुर्खिम कहता है। दुर्खिम कहता है समाज स्वयं में क्या है? देवता है। समाज स्वयं देवता है, ये कौन कहता है? दुर्खिम कहता है। अगले वीडियो में मिलते हैं।